हेलो फ्रेंड्स, सभी को एक बार गुड इवनिंग। आज इस लाइव सेशन में दोस्तों हम 20 अति महत्वपूर्ण Question-Answer को सॉल्व करेंगे, जो कि Employability Skill से सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगी। अगर आप फ़र्स्ट ईयर का कैंडिडेट हैं, चाहे किसी भी ट्रेड से बिलोंग करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, Employability Skill को हम चैप्टर वाइज सॉल्व करा दिए हैं। अगर आप मेरा प्लेलिस्ट को नहीं देखे हैं तो एक बार ज़रूर विजिट कर लें, मेरा प्लेलिस्ट को ज़रूर चेकआउट कर लें और वहाँ पर सारे वीडियो को आप चैप्टर वाइज वहाँ पर दिए हैं, आप एक एक करके सारे वीडियो को देख लीजिए ताकि आपका सारे क्वेश्चन जो होंगे इसी चैप्टर से होंगे और बेहद आसान तरीका से समझाया गया है सारे क्वेश्चन को, ठीक है। तो ज़रूर एक बार प्लेलिस्ट को चेकआउट कीजिएगा इस लाइव सेशन समाप्त होने के बाद। जो जो लोग जुड़े हैं इस लाइव सेशन में, एक बार अपना नाम, ट्रेड के साथ अपना आईटीआई का नाम, साथ में डिस्ट्रिक्ट का मेंशन करें ताकि मुझे पता चल जाए कि किस किस आईटीआई से लोग जुड़े हैं, ठीक है। और यह जो सारे क्वेश्चन है फ़र्स्ट ईयर कैंडिडेट के लिए हैं। और यह जो क्वेश्चन है इससे पहले हम उनसठ क्वेश्चन का पार्ट वन और पार्ट टू डाल चुके हैं और ये जो मेरा है पार्ट थ्री है, Electrician ट्रेड का कैंडिडेट है। तो ज़रूर इससे पहले वाला पार्ट यानी कि पार्ट वन और पार्ट टू ज़रूर देखिए और ये पार्ट थ्री है। और जितने भी ट्रेड के हैं, अगर आप पार्ट टू भी इसका Workshop Calculation and science का देखना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो आप जो आप लोग ज़रूर एक बार विजिट कर लीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सीधे टाइम पर मिल जाए, ठीक है। तो आइए सभी क्वेश्चन को हम बेहतरीन तरीका से सॉल्व करेंगे और प्रीवियस वीडियो की तरह केवल राइट ऑप्शन को देखेंगे और बीच में इंपॉर्टेंट पॉइंट होगी उसको भी सॉल्व करते चलेंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर साठ में पूछा गया है हमसे, एक साधारण मशीन का वेग के अनुपात में यांत्रिक लाभ का अनुपात क्या है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साठ। एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर साठ का राइट ऑप्शन क्या होगा। तो सारे क्वेश्चन हम इससे सॉल्व करा दिए हैं। अगर आप मेरा वीडियो को देखे होंगे तो बेहद आसान सारे क्वेश्चन लगेंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर इफिशियंसी जो है राइट ऑप्शन सी में है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। बात हुई है इफिशियंसी को, तो इसे हम हिंदी में दक्षता के नाम से जानते हैं।
दक्षता जो होती है एक मापने योग्य राशि होती है। मान लीजिए अगर हम ऊर्जा को रूपांतरण की स्थिति में अगर मापेंगे तो आउटपुट ऊर्जा और इनपुट ऊर्जा के अनुपात को दक्षता कहेंगे, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगी आपकी। तो एक क्वेश्चन नंबर साठ को हम सॉल्व किए। अब आए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकसठ देख लेते हैं। इकसठ में पूछा गया है जो एक रिज्यूम जो होना चाहिए कैसी होनी चाहिए, डॉट डॉट यानी कि एक रिज्यूम डॉट डॉट होना चाहिए। तो हमारा जो रिज्यूम जो होती है वो संक्षिप्त एवं सटीक होनी चाहिए। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। यह सारे क्वेश्चन हम प्रीवियस वीडियो में करा चुके हैं, तो इसका राइट ऑप्शन जो है ए के साथ चला जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। और रिज्यूम जो होती है देखने में कुछ इस तरह से होती है, आप जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो जो रिज्यूम जो होती है शॉर्ट एवं छोटा एवं सटीक होना चाहिए, ठीक है। तो राइट ऑप्शन इसका ए के साथ चला जाएगा। बहुत ही लाजवाब सारे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर बासठ बहुत ही इजी है, एक बार आप सभी लोग जरूर कमेंट कीजिएगा इसके बारे में। कार्डियल नंबर कौन सा है? कार्डियल नंबर के बारे में हम इस पे भी वीडियो बना चुके हैं और प्रीवियस वीडियो में हम एक इससे चार पांच क्वेश्चन को सॉल्व किए थे। तो कार्डियल नंबर जो होती है उस कौन सा है इसमें बताना है। क्वेश्चन नंबर बासठ का राइट ऑप्शन क्या होगा, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। सारा का हम सभी का यहाँ पर कमेंट देख लेते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग का राइट है यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर जो कार्डियल नंबर होगी ए के साथ चला जाएगा, यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा। कार्डियल नंबर जो है दस है। रोमन वाला जो होती है ऑर्डिनल नंबर होती है, इस तरह के डिजिट में लिखा हुआ होता है वो कार्डियल नंबर होती है। और इसे पहचानने के लिए इस तरह से लिखा रहेगा वन टेन, तो यहाँ पर भी ए भी है वो कार्डियल नंबर है। लेकिन जो इस तरह के रोमन में और एट्थ नाइन्थ इस तरह से टी एच सेकेंड इस तरह से लिखे होते हैं तो ये जो है ऑर्डिनल नंबर के नाम से जाना जाता है। तो प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो आप बेहतरीन तरीका से सभी क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिरसठ देख लेते हैं। बेहद ही आसान क्वेश्चन है। निम्न स्तर भाषा को डॉट डॉट भी कहा जाता है, यानी कि लो लेवल लैंग्वेज को और किस भाषा के नाम से जाना जाता है या अन्य दूसरा नाम इसकी क्या है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ का राइट ऑप्शन क्या होगा, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। सभी का हम यहाँ पर कमेंट देख लेते हैं। बहुत बढ़िया, सभी का यहाँ पर राइट ऑप्शन आता हुआ। उसे हम मशीन लैंग्वेज के नाम से जानते हैं। यहाँ पर मशीनी भाषा, लो लेवल लैंग्वेज को मशीनी भाषा के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन जो है तिरसठ को सी के साथ चला जाएगा।
बात हुई है मशीन लैंग्वेज की, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लीजिए। मशीन लैंग्वेज जो होती है यह एक प्रकार का प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है जिसमें कंप्यूटर को चलाने के लिए बेसिक इंस्ट्रक्शन लिखी जाती है ताकि इस पर कंप्यूटर द्वारा आसानी से समझा जा सके। यानी कि जो इंस्ट्रक्शन लिखी होती है उसी के द्वारा हमारा कंप्यूटर आसानी से समझ के अपना प्रोसेस करती है। ठीक है, बहुत ही शानदार, और सभी क्वेश्चन को हम बेहतरीन तरीका से सॉल्व करेंगे। ठीक है, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ का एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। किसी कार्य में किए जाने वाले कर्तव्य और जिम्मेवारी के लिखित विवरण को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर चौंसठ का राइट ऑप्शन क्या होगा, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। तो किसी कार्य में किए जाने वाले कर्तव्य और जिम्मेवारी का लिखित विवरण को हम जॉब डिस्क्रिप्शन के नाम से जानते हैं। बहुत बढ़िया, सभी लोग यहाँ पर राइट ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, जो उसे हम कहेंगे वो जॉब डिस्क्रिप्शन कहेंगे, तो इसका राइट ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंसठ। क्वेश्चन नंबर पैंसठ में पूछा गया कंप्यूटर प्रणाली में डॉट डॉट होते हैं, यानी कि जो हमारा कंप्यूटर सिस्टम प्रणाली होती है वो मुख्यतः दो प्रकार के घटक से मिलकर बनी होती है, और कौन-कौन घटक होती है आप एक बार कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ का राइट ऑप्शन क्या होगा? बहुत बढ़िया, यहाँ पर राइट ऑप्शन जो होगा पैंसठ का वो बी के साथ चला जाएगा। जो हमारा कंप्यूटर प्रणाली सिस्टम होती है वो हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर से मिलकर बनी होती है। बात हुई है हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की, तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। हार्डवेयर जो होती है वह भौतिक घटक होती है जो कंप्यूटर से जुड़े होते हैं, जैसे CPU, monitor, keyboard, mouse ETC hardware के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जो सॉफ्टवेयर होती है वह भौतिक घटक होती है जो कंप्यूटर को विशिष्ट कार्य को पूरा करने के लिए उसे आज्ञा या निर्देश देती है, तो उसे हम सॉफ्टवेयर के नाम से जानते हैं। यहाँ पर हम हार्डवेयर को छू सकते हैं लेकिन सॉफ्टवेयर को छू नहीं सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब देख लेते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर छियासठ। आइए देखते हैं, एक ईमेल में आप प्राप्तकर्ता को ईमेल एड्रेस का पता कहाँ जोड़ेंगे जिसे आप ईमेल का कॉपी भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पर सभी लोग गलती कर बैठते हैं, यहाँ पर ए ऑप्शन को टिक कर देते हैं टू को, जो कि इसका राइट ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन जो है आइए बताते हैं आपको, उसे हम सीसी में जोड़ते हैं। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी। कार्बन कॉपी इसका फुल फॉर्म होता है। किसी भी ईमेल में जब हम प्राप्तकर्ता को ईमेल एड्रेस को सीसी में जोड़ते हैं तो उस ईमेल का कॉपी जाती है, ठीक है, कॉपी भेज सकते हैं सीसी के द्वारा, ठीक है। तो आप इसका राइट ऑप्शन बी के साथ टिक कीजिएगा, बहुत ही लाजवाब, ठीक है। आइए नेक्स्ट और बहुत ही बेहद आसान क्वेश्चन है, सभी लोग उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर राइट ऑप्शन करेंगे। सीपीयू का फुल फॉर्म पूछा गया है, सीपीयू का से क्या तात्पर्य है, यानी कि यहाँ पर सीपीयू का फुल फॉर्म पूछा गया है। सभी लोग क्वेश्चन नंबर सड़सठ का राइट ऑप्शन उम्मीद करते हैं सभी का आना चाहिए, ठीक है। बहुत बढ़िया, सभी का यहाँ पर राइट ऑप्शन आता हुआ है। क्वेश्चन नंबर जो सड़सठ है उसका राइट ऑप्शन जो होगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी कि बी के साथ चला जाएगा। बहुत बढ़िया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब अड़सठ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़सठ में पूछा गया है एक्सेल में किसी रो और पंक्ति के कॉलम स्तंभ को इंटरसेक्शन प्रतिच्छेदन को कहा जाता है। तो बहुत ही क्वेश्चन आसान है क्वेश्चन नंबर अड़सठ और इजी भी है। तो क्वेश्चन नंबर अड़सठ का राइट ऑप्शन क्या होगा सभी लोग एक बार कमेंट कीजिएगा। यहाँ पर सभी लोग का कमेंट देख लेते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अड़सठ का राइट ऑप्शन जो है ए के साथ चला जाएगा, उसे हम सेल कहते हैं। तो ए ऑप्शन को हम टिक करेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। बात हुई है सेल की, तो सेल को हम प्रतिच्छेदन, स्तंभ और पंक्ति के नाम से जानते हैं। तो ये क्वेश्चन को ध्यान में रखिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं। आनंद प्राप्त करने के लिए केवल गाने को सुनना डॉट डॉट के अंतर्गत आता है। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो है क्या होगा, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का। तो क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला जाएगा, उसे हम प्रशंसात्मक लिसनिंग के अंतर्गत रखेंगे, ठीक है। इसलिए इसका राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला जाएगा। आनंद प्राप्त करने के लिए गाने को सुनना प्रशंसात्मक लिसनिंग के अंतर्गत आता है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। बहुत ही बेहद आसान क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्तर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, मानव प्रयास में सही और गलत के अध्ययन को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्तर का राइट ऑप्शन क्या होगा, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है और बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सत्तर का राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला जाएगा। लाजवाब, सभी का यहाँ पर राइट ऑप्शन आ रहा है लगभग, ठीक है। तो यहाँ पर उसे हम इथिक्स कहेंगे। बात हुई है इथिक्स की, तो इसके बारे में थोड़ी सी जान लेते हैं। इथिक्स को हम हिंदी में नीति शास्त्र के नाम से जानते हैं, जो कि ग्रीक शब्द से व्युत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है रीति रिवाज, ठीक है। यह अध्ययन की वह शाखा होती है जिसमें किसी मानव समाज के लोक व्यवहार या रीति रिवाज के बारे में अध्ययन किया जाता है। तो थोड़ा सा इसके भी बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। राइट ऑप्शन इसका सत्तर का सी हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब इकहत्तर देख लेते हैं। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है सभी। क्वेश्चन नंबर जो इकहत्तर है उसमें पूछा गया है, एक व्यक्ति जो व्यवसाय के शुरुआत से जुड़ा होता है उसे डॉट डॉट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का राइट ऑप्शन क्या होगा, सभी लोग एक बार कमेंट कीजिएगा। तो जो लोग चैप्टर वाइज मेरा वीडियो देख रहे हैं, देखे होंगे उनको सारे क्वेश्चन ये बेहद आसान लग रहे होंगे, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन जो है इकहत्तर का, उसे हम उद्यमी कहा जाता है, उसे हम उद्यमी कहेंगे, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन उद्यमी जो है बी ऑप्शन में है। इकहत्तर का राइट ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब बहत्तर देख लेते हैं। बहुत ही ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर जो है बहत्तर वो कंप्यूटर साक्षरता से है, चैप्टर से। कौन सा वेब आधारित लेखांकन है? बहुत ही बेहद आसान क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बहत्तर। तो बहत्तर का राइट ऑप्शन एक बार सभी लोग टाइप कीजिएगा। बहुत बढ़िया, चलिए आइए देख लेते हैं। इसका राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, उसे हम टेली कहेंगे। बात हुई है टैली की, तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। टैली एक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है जिसका अर्थ होता है रुपयों का अकाउंटिंग करना या गिनना या व्यवस्थापन व रिकॉर्ड में रखना, ठीक है। तो टैली के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे और ये सुना सुना आप लोगों को भी लग रहा होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर बहत्तर का राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में पूछा गया है, माल के उत्पादन में लगे उद्यमों को डॉट डॉट के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का राइट ऑप्शन क्या होगा, एक बार सभी लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि सभी का राइट ऑप्शन यहाँ पर आना चाहिए। तो यहाँ पर तिहत्तर का जो राइट ऑप्शन है, कुछ लोग सही कर पा रहे हैं, उसे हम विनिर्माण उद्यम के नाम से जानते हैं, यानी कि राइट ऑप्शन जो होगा ए के साथ चला जाएगा, तिहत्तर का राइट ऑप्शन ए होगा। बेहतरीन तरीका से समझ पा रहे हैं कि नहीं, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। सारे क्वेश्चन कैसे हैं एक बार सभी लोग कमेंट कीजिए, आप लोगों का कमेंट देख लेते हैं। सभी क्वेश्चन इजी हैं या नहीं एक बार कमेंट कीजिए। कैसा कैसा क्वेश्चन है आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं।
तो जो लोग वीडियो देखे होंगे उनको बहुत आसान सभी क्वेश्चन लग रहे होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर में पूछा गया है, कम उत्पादकता से डॉट डॉट क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर कम उत्पादकता का जो कारण है वो पूछा गया है, उससे क्या हमें स्थिति पैदा होगी उसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर का राइट ऑप्शन क्या होगा, सभी लोग एक बार कमेंट कीजिएगा। सभी का कमेंट यहाँ पर देख लेते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पर राइट ऑप्शन जो है यहाँ पर सी के साथ चला जाएगा। कम उत्पादकता से जो है प्रति व्यक्ति जीडीपी में कमी होगी। जीडीपी का फुल फॉर्म क्या होती है एक बार आप लोग कमेंट कीजिएगा। जीडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, अगर जो लोग जानते होंगे एक बार कमेंट कीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन सी हो गया है। जीडीपी का फुल फॉर्म यहाँ पर कमेंट कुछ लोग सही कर पा रहे हैं। ठीक है, तो आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देख लेते हैं। एक आदमी प्रेरित खतरा में से कौन सा है? बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचहत्तर। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर का जो राइट ऑप्शन है ए के साथ चला जाएगा। तो ए ऑप्शन को हम यहाँ पर टिक करेंगे। जो भूस्खलन होती है आदमी का प्रेरित खतरा के अंतर्गत आती है, तो इसका राइट ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीजों का अध्ययन को कहा जाता है। तो यहाँ पर बताना है राइट ऑप्शन छिहत्तर का क्या होगा, यानी कि पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों का अध्ययन को हम क्या नाम से जानते हैं उसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का राइट ऑप्शन एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा। बहुत बढ़िया, यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है सी के साथ चला जाएगा। उसे हम इकोलॉजी यानी कि परिस्थितिकी कहेंगे। आप कई बार भूगोल में पढ़े होंगे पिछली कक्षाओं में, ठीक है, उसे हम परिस्थितिकी कहेंगे। इसे हम इमेज के द्वारा भी आपको दिखा रहे हैं, अगर आप पढ़े होंगे तो आपको कुछ इमेज देखने से याद आ जाएगी। ठीक है, तो बात हुई है परिस्थितिकी की, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी आप लोग जान लीजिए। जीव विज्ञान की वह शाखा होती है जिसके अंतर्गत हम जीव समुदाय तथा उसके वातावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं। तो एक क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर बहुत ही बेहद आसान क्वेश्चन है। नए उपयोगी उत्पादों में छोड़ी गई सामग्रियों का पुनः आपूर्ति को डॉट डॉट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर का राइट ऑप्शन क्या होगा, एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा।
बहुत बढ़िया, यहाँ पर राइट ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सामग्री का पुनर्चक्रण यानी कि बी ऑप्शन के साथ चला जाएगा, उसे हम रिसाइकलिंग ऑफ मटेरियल के नाम से जानते हैं। बात हुई है सामग्री का पुनर्चक्रण के, तो इसके बारे में भी थोड़ी सी जान लेते हैं। पुनर्चक्रण का अर्थ होता है बेकार पड़ी हुई वस्तु को नए सामग्री के रूप में बदलना। कहने का मतलब है अगर बेकार प्लास्टिक है, ग्लास है या धातु से बनी कोई भी बर्तन है तो उसे हम पुनः यूज में ला करके उसे नया वस्तु बना सकते हैं। ठीक है, उसे हम रिसाइकलिंग ऑफ मटेरियल के नाम से जानेंगे। इसलिए सतहत्तर का राइट ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, यहाँ पर फुल फॉर्म पूछा गया है, आईएलओ का विस्तार क्या है। आईएलओ का फुल फॉर्म पूछा गया है, बेहद आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर सभी लोग एक बार कमेंट कीजिएगा। आईएलओ का मतलब जो होती है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन होती है। तो इसका राइट ऑप्शन आप लोग समझ गए होंगे। इसका राइट ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका राइट ऑप्शन ए होगा। आइए क्वेश्चन नंबर उनासी देख लेते हैं। और मात्र दो क्वेश्चन बचे हैं। इस वीडियो को जो लाइक नहीं किए प्लीज़ वीडियो को एक बार सभी लोग एक बार लाइक कर दीजिए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अब देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्यासी में पूछा गया है फिश बोन चार्ट को डॉट डॉट भी कहा जाता है, यानी कि फिश बोन चार्ट का अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है या फिश बोन चार्ट का अन्य नाम क्या है। तो बहुत ही बेहद आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उनासी। तो इसका क्वेश्चन नंबर उनासी का जो राइट ऑप्शन है ए के साथ चला जाएगा। फिशबोन चार्ट को हम कारण और प्रभाव आरेख के नाम से भी जानते हैं, इसलिए क्वेश्चन नंबर उनासी का राइट ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन बहुत ही आसान आसान हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ एक बार प्ले लिस्ट को ज़रूर चेकआउट करें, इससे आपका होने वाले सीबीटी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं होते हैं। आइए इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन नंबर अस्सी में काइजेन का अर्थ है, यानी कि काइजेन का अर्थ क्या होता है इसके बारे में बताना है। और यह वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम सॉल्व कर देंगे। तो टोटल इसमें बीस क्वेश्चन थे, ज़्यादा नहीं थे, इसलिए इसका अस्सी का राइट ऑप्शन क्या होगा सभी लोग एक बार कमेंट कीजिएगा। काइजेन जो होती है एक जापानी शब्द होती है और यह दो शब्दों से मिलकर बनी होती है, काई प्लस जेन, जिसका अर्थ होता है ऐसा कोई भी बदलाव जो इम्प्रूवमेंट के लिए जो हम कर सकते हैं उसे हम काइजेन कहते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे। इसका राइट ऑप्शन जो है डी के साथ चला जाएगा, निरंतर सुधार। क्वेश्चन नंबर अस्सी का राइट ऑप्शन जो है डी के साथ चला जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन को हम बेहतरीन तरीका से सॉल्व किए। आज का लाइव सेशन कैसा रहा एक बार सभी लोग कमेंट कर दीजिए, और इस वीडियो से संबंधित कोई डाउट होता है तो एक बार कमेंट सभी लोग कीजिए, हम आपका कमेंट को देख लेते हैं। इसके बाद हम इस लाइव सेशन को समाप्त करेंगे। तो सभी लोग एक बार कमेंट कीजिएगा आज का लाइव सेशन कैसा रहा। चलिए बहुत बढ़िया, आप सभी लोग इस लाइव सेशन में जुड़े, मुझे भी बहुत अच्छा लगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ज़रूर इस मॉडल सेट में कुछ सीख सीखे होंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। अपने घर में प्रिपरेशन थोड़ा-थोड़ा करते रहिए। ठीक है, बाय बाय।